यूपी बीएड के वैसे छात्र जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के पक्ष में है और जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के पक्ष में नहीं है, सभी से निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखें। आज हम इस वीडियो में आपको एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देंगे। Karnataka राज्य में 30 से 31 जुलाई के बीच एक एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था, उसका क्या रिजल्ट आया है एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के बाद, आपको ये न्यूज़ जानना अति आवश्यक है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Karnataka में 30 और 31 जुलाई को cet 2020 exam conduct कराया गया था, जिसमें टोटल 1.47 लाख अपीयर कैंडिडेट अपीयर हुए थे, जिसमें कि 60 कैंडिडेट कोरोना पॉजिटिव पाए गए। तो आप समझ सकते हैं 60 कैंडिडेट ने कितने कैंडिडेट को पॉजिटिव किया होगा। और यूपी में टोटल फोर पॉइंट साढ़े चार लाख कैंडिडेट एग्जाम में बैठने वाले हैं, वो भी अधिकतर 30 से 40 प्रतिशत कैंडिडेट का एग्ज़ाम सेंटर 200 से 300 किलोमीटर दूर है। तो आपसे गुजारिश है कि सभी स्टूडेंट लखनऊ यूनिवर्सिटी को मेल करें कि जिसका एग्ज़ाम सेंटर 200 से 300 किलोमीटर दूर है, या तो उसका एग्ज़ाम बाद में लिया जाए या उसका सेंटर चेंज कर होम डिस्ट्रिक्ट में उसका सेंटर दिया जाए। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मेल करें यूपी यूनिवर्सिटी और इस न्यूज़ को भी वायरल करें और साथ में ये न्यूज़ भी मेल ज़रूर कीजिएगा। तो आप सभी को मेल करना है कि आपका एग्ज़ाम दूसरे दिन लिया जाए, जिसका भी सेंटर 200 से 300 किलोमीटर दूर है, या उसका होम डिस्ट्रिक्ट सेंटर देकर एग्ज़ाम दूसरे दिन ले लिया जाए। तो आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में मेल करना होगा और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। हर एक student को इस वीडियो को शेयर करें। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको डराना नहीं बल्कि सचेत करना चाहते हैं कि आप exam dene jaye तो पूरी सुरक्षा में जाए और यूपी सरकार से भी आग्रह करते हैं कि वे student को जितना हो सके पूरी सुरक्षा प्रदान की जाए, जिससे उसे संक्रमित होने का डर बना नहीं रहे। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।